हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, मैं आपके लिए आपके अर्धवार्षिक परीक्षा 2023-24 का हिंदी अनिवार्य का क्वेश्चन पेपर लेके आ चुका हूं आपके class 12th के लिए, और यह क्वेश्चन पेपर आपके एग्जाम में आपको देखने को मिलने वाला है। तो जल्दी से इसके सभी क्वेश्चनों को नोट कर लीजिए अपनी कॉपी पर। सभी क्वेश्चनों के आंसर्स भी मैं आपको साथ ही साथ बता रहा हूं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और सभी सब्जेक्ट के पेपर आपको इसी चैनल पर मिलने वाले हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन है आपका, निम्न अपठित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर आपको इसके वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं। तो ये सत्य और अहिंसा पे आधारित आपका ये गद्यांश दिया गया है, जिसके हम क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं। जैसे उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक क्या है, तो उचित शीर्षक इसका क्या हो जाएगा, इसका उचित शीर्षक आप लिख सकते हैं हमारी संस्कृति का मूल आधार अहिंसा। तो इस प्रकार आप लिख सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर इसमें अहिंसा के बारे में ही जिक्र किया गया है। इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट है अहिंसा का दूसरा स्वरूप क्या है, तो अहिंसा का दूसरा स्वरूप त्याग भी है, तो त्याग भी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है मानव जीवन के लिए आवश्यक क्या है, तो मानव जीवन के लिए सत्य और अहिंसा ही आवश्यक है, सत्य एंड अहिंसा आवश्यक है। नेक्स्ट है लोकतंत्र का अर्थ क्या है, तो लोकतंत्र का जो अर्थ है वो व्यक्ति की पूर्ण स्वतंत्रता है, व्यक्ति की पूर्ण स्वतंत्रता ही लोकतंत्र माना गया है। तो देख सकते हैं व्यक्ति की पूर्ण स्वतंत्रता ही लोकतंत्र यहाँ पे कह सकते हैं। नेक्स्ट है आपका भारतीय संस्कृति का मूल आधार क्या है, तो भारतीय संस्कृति का जो मूल आधार है आपका वो सत्य है। ट्रुथ इज़ द भारतीय संस्कृति मूल आधार, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका निम्न अपठित पद्यांश को पढ़कर आपको प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो ये अपठित गद्यांश है। अब ये कवि ने धरती में किसके बीज बोए हैं, तो कवि ने धरती में किसके बीज बोए हैं, तो इसमें आप देख सकते हैं कवि ने धरती में यहाँ पे कितनी फलियां, तो बीज किसके बोए हैं, आम के बीज बोए हैं। किसके बीज बोए हैं आपने यहाँ पे आपको देख सकते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आम के। नेक्स्ट है कवि ने लोभ वंश धरती में क्या बोया है, तो धरती में पैसे बोए हैं, पैसे इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद पैसे आप देख सकते हैं, पैसे ही इसका राइट आंसर होगा, लोभवश पैसे बोकर।
नेक्स्ट है आप कभी किसका महत्व को नहीं समझ पाया था? तो कभी किसका महत्व नहीं समझ पाया था? तो धरती का महत्व नहीं समझ पाया था, तो धरती इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इसमें धरती आप करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट है आपका धरती का पर्यायवाची, सॉरी इससे ऊपर आपका कवि किसके महत्व को ये हो गया धरती। और रत्न प्रसवी प्रसवनी किसे कहा है? तो रत्न रत्न प्रसवनी वसुंधरा को कहा है, वसुधा को कहा है। वसुधा मतलब धरती। तो यहाँ पे देख सकते हैं रत्न रतन प्रसवनी है वसुधा। नेक्स्ट है धरती का पर्यायवाची सभी को पता है वसुधा होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हिंदी की देवरा देवना हिंदी की जो लिपि है उसका नाम देवनागरी लिपि है, तो देवनागरी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मोहन गधा है वाक्य में कौन सी शब्द शक्ति है? तो मोहन गधा है वाक्य में लक्षणा शब्द शक्ति है, लक्षणा शब्द शक्ति इसका राइट आंसर हो जाएगा। विचारों के प्रकटीकरण के लिए लिखित व मौखिक रूप को हम भाषा कहते हैं, तो विचारों के लिखित और मौखिक रूप को भाषा कहा जाता है। पीपर पात सरिस मन डोला पंक्ति में उपमा अलंकार है। पीपल पीपल पात सरिस मन डोला में उपमा अलंकार है। वर्णों की बार बार आवृत्ति में अनुप्रास अलंकार होता है। जहाँ पे वर्णों की आवृत्ति होती है वहाँ पे अनुप्रास अलंकार होता है। वर्णों के शब्द सार्थक समूह को शब्द कहते हैं, तो शब्द इसका राइट आंसर हो जाएगा। जूही की कली किसकी रचना है? जूही की कली आपके किसकी रचना है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा निराला की रचना है, तो निराला इसका राइट आंसर हो जाएगा। भक्तिन का वास्तविक नाम क्या था? ये सभी को पता है। भक्तिन का रासायनिक सॉरी वास्तविक नाम लक्ष्मी था। मेढक मंडली का दूसरा नाम क्या था? मेंढक मंडली का दूसरा नाम इंदर सेना था। इंदर सेना इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सिंधु सभ्यता के नगरों के नाम। तो सिंधु सभ्यता में कई हैं, जैसे मोहनजोदा मोहनजोदड़ो, हड़प्पा और और भी हैं इसमें, और भी आप लिख सकते हैं। तो इस तरह से आप कालीबंगा भी इसमें आप लिख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है आप देखिए ककार कितने प्रकार के होते हैं? तो ककार पांच प्रकार के होते हैं, तो पांच प्रकार के होते हैं। नेक्स्ट है पांच ही लिखना है बस इसमें, क्योंकि एक शब्द में देना है। एबिलिटी का अर्थ क्या है? तो एबिलिटी का अर्थ होता है योग्यता, योग्यता इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद इकोनॉमी का होता है अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद हालावाद के जन्मदाता किसे माना है? तो हालावाद के जन्मदाता कवि कवि कौन है? हरिवंश राय बच्चन। हरिवंश राय बच्चन जो अमिताभ बच्चन के फादर हैं। पहलवान लुट्टन किसका गुरु कौन था? पहलवान लुट्टन का गुरु बादल सिंह था, तो बादल सिंह इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पाँच से तेरह क्वेश्चन है, जिसमें उत्तर सीमा चालीस शब्द दी हुई है, तो इस तरह से आप कर सकते हैं। समाचार लेखन में इंटरव्यू किसे कहते हैं, निराला की बादल राग कविता का प्रतिपाद्य, शहर से स्वीकारा है का मूल भाव, बाजार का जादू कब कब सबसे ज़्यादा चलता है, चार्ली सबसे ज़्यादा स्वयं पर कब हंसता है, सिल्वर वेडिंग कहानी का संदेश, जूझ कहानी का संदेश, उल्टा पिरामिड शैली को स्पष्ट कीजिए और फीचर किसे कहते हैं, तो ये आपको करने हैं। इसके बाद है आपका देखिए ढाई सौ शब्दों में लिखना है आत्म परिचय में, आत्म परिचय से है ये, अथवा में ऊषा वाला भी कर सकते हैं, नमक कहानी वाला। इसके बाद बाजार दर्शन, बाजारीकरण, सिल्वर वेडिंग, महादेवी वर्मा द्वारा भक्तिन स्त्री विमर्श की कहानी लिखिए, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का परिचय। इसके बाद शमशेर बहादुर सिंह का व्यक्तित्व कृतित्व पर प्रकाश डालिए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका अठारहवां क्वेश्चन, सारी मुश्किल को धैर्य समझकर, इसमें आपको सप्रसंग व्याख्या करनी है, नीचे अथवा वाला भी कर सकते हैं। इसके बाद उन्नीसवां क्वेश्चन है, ये गद्यांश है, इसकी आप कर सकते हैं और इसमें भी अथवा है, तो कोई भी आप कर सकते हैं। इसके बाद बीसवां क्वेश्चन है, आपको अर्धवार्षिक परीक्षा की तिथि परिवर्तन की विज्ञप्ति आपको विज्ञप्ति तैयार करनी है, या अथवा में आप कोरोना पर पत्र लिख सकते हैं, कोरोना काल में चिकित्सा विभाग को घर घर सर्वे के लिए पत्र, प्रार्थना पत्र। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किसी भी एक विषय पर तीन सौ शब्दों में निबंध लिखना है। महिला सशक्तिकरण, कोरोना महामारी, मनरेगा या राष्ट्र निर्माण में छात्रों का योगदान, तो किसी एक पर आपको लिखना है। तो इससे दोस्तों को शेयर जरूर करना। Thank you.